नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आज मैं फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। और जैसे आज का मौसम बहुत अच्छा है, आप लोगों के वहाँ कैसा मौसम है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। हमारे यहाँ तो रिमझिम बारिश हो रखी है, मौसम काफ़ी अच्छा है, तो उसी तरह वीडियो भी मैं बहुत अच्छी लाई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस पर अच्छे रिव्यूज़ देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर अपने रिव्यूज़ देते रहा करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज तक आपने साइंस में पढ़ा होगा लॉ ऑफ मोशन। आज मैं आपको बताऊंगी लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है, चीज़ों को अपनी तरफ आकर्षित करना क्या कहलाता है, कैसे कर सकते हैं हम चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित। तो चलिए बात करते हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या है? एक ऐसा विषय है जिसे साइंस बिल्कुल नहीं मानता, लेकिन इसके बारे में बहुत से लोगों ने लिखा भी है, उन्होंने महसूस भी किया है। तो इसी बारे में हम चर्चा करेंगे कि आकर्षण का नियम कहता है कि यूनिवर्स द्वारा इस्तेमाल हमारे जो वर्ड्स हैं, हम जो यूज़ करते हैं अपनी डेली यूज़ में, यूनिवर्स उनको क्या है, उन शब्दों को पकड़ता है, उनके पीछे जो इरादे छुपे होते हैं वो उन्हें नहीं पकड़ता। लाइक एज हम एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, जैसे कि दो वर्ड ले लें, उधार नहीं, तो वो क्या है, उधार नहीं में से सिर्फ उधार वाले शब्द को पकड़ेगा, उसके पीछे हमारी क्या सोच है, क्या उसकी हकीकत का रूप है, वो उसको नहीं पकड़ेगा। इसीलिए जो साइंस है इसको बिल्कुल नहीं मानती, और मेरा इतना मानना है कि इसीलिए आप अपनी लाइफ में सदा पॉजिटिव रहो, ताकि जो आपके आसपास का माहौल है वो भी खुशनुमा रहेगा। अच्छा सोचोगे तो पॉजिटिव एनर्जी उत्पन्न होगी। ये आपकी लाइफ पे डिपेंड करता है कि आप कैसा सोचते हो। कई बार आपने सुना भी होगा मूवीज़ वगैरह में कि जैसा हम प्रकृति को देते हैं, प्रकृति उसे दुगना करके हमें वापस लौटा देती है। तो ये कुछ एक ऐसा ही है एग्जाम्पल जो मैंने आपको एक दिया है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है, जो काम करता है वो ये है कि आप अपने जीवन में पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ों को अपने विचारों और अपने कर्मों से अपनी ओर खींच सकते हैं। सीधे शब्दों में मैं कहूँ तो जिस प्रकार की एनर्जी आप, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, बाहर छोड़ेंगे वही आपको वापस लौट के मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी इच्छाएं, आपके सपने पूरे हों, तो आपको अपना पॉजिटिव माइंडसेट रखना होगा। आप हमेशा अपने जीवन में क्या चाहते हैं उस पर फोकस करें, ना कि उस पर जो आपके पास है ही नहीं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है कि यूनिवर्स आपके द्वारा कहे गए शब्दों को पकड़ता है। मैंने पहले भी कहा है, आपके छुपे हुए इरादों को नहीं पकड़ेगा। आप चिंताओं की जगह ऐसे विचार मन में लाइए जिससे कि चीज़ें ठीक हो सके। मान लो आपका कोई काम बिगड़ गया है और आप उसके बारे में स्ट्रेस ले लेके चिंता कर करके क्या है, आप डिप्रेस हो जाओगे और आप अपने उस पर फोकस नहीं कर पाओगे। तो बेटर है टेंशन लेने के बजाय आप उस पर उसको सॉल्व करने का जो तरीका ढूंढें।
मान लो आप चिंता करना बंद नहीं कर सकते तो अपनी चिंताओं को एक नोटबुक में लिख लो। मान लो आपको किसी चीज़ का स्ट्रेस हो गया है और वो आप चाह कर भी नहीं निकाल पा रहे तो आप उन्हें किसी नोटबुक में लिख लो और उस नोटबुक को जला दो। आप देखेंगे कि आपके ऐसा करने से आप बहुत रिलैक्स फील करोगे। या फिर एक शॉर्टकट ये भी ये भी है, जैसे कि कई बार सामने वाले से कुछ ज़्यादा इरिटेशन हो जाती है या कोई फैमिली प्रॉब्लम आ गई या घर वालों ने सुना दिया या फ्रेंड सर्कल ने सुना दिया, टीचर ने सुना दिया, तो उस पर रिएक्ट करने की बजाय आप आँखें बंद करके लंबी सांस छोड़ें और दो तीन बार बोले डिलीट डिलीट डिलीट। आप बहुत रिलैक्स फील फील करेंगे ऐसा करके। यह तरीका क्या है, सौ में से नब्बे परसेंट तो काम करता ही है। आपने टेंशन एक नोटबुक में लिख दी और उसको जला दिया, दैट मीन्स आपकी मोस्टली प्रॉब्लम्स क्या है, ख़त्म। आपको उन पर काम करना है, ये नहीं कि नोटबुक में लिख गई और जला दिया और काम ख़त्म। उससे क्या है कि आप जो ये बेफिजूल का स्ट्रेस ले लेते हैं ना, वो ख़त्म हो जाएगा। आपने एक मूवी देखी होगी, छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, जब वी मेट, उसमें भी मूवी में भी दिखाया गया था कि जो लाइफस्टाइल आप जीना चाहते हैं, उसमें भी यही दिखाया गया था कि वो शाहिद कपूर को काफ़ी स्ट्रेस रहता है, गर्लफ्रेंड छोड़ जाती है तो वो उसको फ्लश आउट करवा देते हैं उसके फ़ोटो को जला के, तो उससे भी काफ़ी अच्छा रिलैक्स फील होता है। तो आप अगर आप अपनी लाइफ को बदलना चाहते हो तो जो आप लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं उसका एक विज़न बोर्ड बनाओ, यानी कि एक बोर्ड पर उसको बना लो और उसको ऐसी लगाओ जहाँ आप उसे उसे रोज़ देख सकें। जैसे कई बार लेडीज़ प्रेग्नेंट होती है तो अच्छे अच्छे बेबीज़ की फ़ोटो लगा देते हैं, वो किस लिए लगाते हैं? ताकि एक अच्छे बेबी का, एक अच्छा बेबी का निर्माण हो सके, इसीलिए तो लगाते हैं हम उसे। तो आप जब उस फ़ोटो को अपने सामने लगा लेंगे, उठते बैठते सोते जागते उसे देखेंगे, तो आप चाह कर भी अपने गोल को भूल नहीं पाएंगे। अपने गोल को पाने के लिए जब जब आपको टाइम मिलेगा आप उसे देखेंगे, आप उसको, उससे आपको एक नया मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप गलती से उसको भूल भी जाते हो अपने विज़न को, तो वो आपको याद दिलाएगा कि हाँ अरे यार मुझे इस पर काम करना है। आप कभी भी अपने लक्ष्यों से भटक नहीं सकते ऐसा करके। कई बार क्या है ना, जैसे किसी का लेन देन हो जाता है लंबा चौड़ा, तो हम पेपर पे लिख लेते हैं या किसी बुक में लिख लेते हैं, डायरी में लिख लेते हैं, तो इसीलिए ही लिखते हैं ताकि हमें याद रहे। और हम अपना एक विज़न बोर्ड बना लेंगे तो हमें याद रहेगा कि हाँ ये काम हमें करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। इन चीज़ों के लिए क्या आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि लाइफ जो चेंज है उसको चेंज करने में आपको बहुत टाइम लगता है। इमेजिन करो अगर आप डीमोटिवेट हो जाते हो तो आप यूनिवर्स में कौन सी एनर्जी भेज रहे हो? नेगेटिव एनर्जी। और आपको रिटर्न में क्या मिलेगा? वही नेगेटिविटी मिलेगी जो आपने भेजा है यूनिवर्स को। ठीक वैसे ही जितनी नेगेटिव एनर्जी आप छोड़ोगे, आप अपने सपने से उतनी दूर चले जाओगे। और जितना आप पॉजिटिव सोचोगे, मान लो एक दिन नहीं में कंप्लीट नहीं हुआ, दो दिन में नहीं हुआ, एक साल में नहीं हुआ, दो साल में नहीं, कभी तो होगा।
ऐसा तो है नहीं, होगा नहीं। लेकिन जितना आप डीमोटिवेट होते जाएँगे, नेगेटिव होते जाएँगे, आप अपने सपने से उतने दूर होते चले जाएँगे। आपने ओम शांति ओम मूवी का डायलॉग भी सुना होगा, अगर किसी चीज़ को आप दिल से चाहो तो सारी कायनात उसे तुमसे मिलाने में लग जाती है। ये बिल्कुल सच्चाई है। लाइक एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, आपने मान लो सपना देखा कि मुझे ऑल्टो लेनी है, ठीक है, आपने भगवान से डिमांड कर ली, यूनिवर्स से डिमांड कर ली कि मुझे ऑल्टो चाहिए, और आप अपने उस ऑल्टो को पाने के लिए आप जुट गए जी जान से। लेकिन किसी यार दोस्त ने कहा अरे नहीं यार ऑल्टो तो बहुत छोटी गाड़ी है, थोड़ी बड़ी ले लेते, चल शिफ्ट ले लेते हैं। जब तक भगवान ने ऑल्टो डिज़ाइन करी आपके लिए, आपके खाते में, ले आपने तो शिफ्ट के सपने देख लिए, भगवान ने कहा चल छोड़ यार, शिफ्ट बनाई आपके लिए। शिफ्ट से किसी ने कहा नहीं यार स्कॉर्पियो ले ले, इतने पैसे डाल रहा, दो चार और सही, स्कॉर्पियो बनाई। एंड टाइम आप कुछ नहीं कर पाओगे। जो ऐसे लोग होते हैं वो कुछ भी नहीं ले पाते तीनों चीज़ों में से। तो भगवान भी कहेगा यार इसको लेना देना तो कुछ है नहीं, चलो छोड़ो इसको, ठंडे बस्ते में डालो, किसी और को पकड़ते हैं। तो ये हालात चलते रहते हैं। तो ये डायलॉग कहीं ना कहीं सही था बिल्कुल कि अगर आप किसी चीज़ को दिल से चाहो तो कायनात उसे तुमसे मिलवाने में लग जाती है। इसी को ही इन शॉर्ट आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन कह सकते हो, यानी कि थॉट बिकम्स थिंग्स। आपके जो विचार हैं वो भी चीज़ें बन सकती हैं। ये जीवन का बहुत बड़ा सच है, चाहे आप मानो या ना मानो। सोच के दम पर आप जो चाहे बन सकते हो। आपने सोच लिया कि मुझे लॉयर बनना है और आपने ठान लिया और आप पूरी डेडिकेशन के साथ उसमें जुड़ गए, तो आपको लॉयर बनने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन साइंस क्या है इसको नहीं मानती। लेकिन कुछ लोग हैं, बहुत से एग्जाम्पल हैं, बहुत बड़े राइटर्स हैं जिन्होंने अपने अनुभव लिखे हैं, और आप अपनी डेली लाइफ में भी ये सब थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं तो महसूस करते ही हैं कि हाँ हमने भगवान से मांगा था और हमें ये मिला। क्योंकि आपके दिमाग में चौबीस घंटे वही चीज़ चलती रहती है, यार कैसे मिले, कैसे मिले, कैसे मिले। पॉजिटिव जितना आप रहोगे, पॉजिटिव एनर्जी ही आपको मिलेगी। तो इन शॉर्टली मैं आपको इतना ही समझा पाई हूँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। धन्यवाद।